हेलो फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो जिसमें हम जो है सेम इसी तरह की जो है ये जो बेल्स हैं वो किस तरह से हम अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर लगा सकते हैं। बिल्कुल फ्री एड ऑन है, या यूँ कह लें कि बिल्कुल फ्री ब्लेंड फाइल्स है जो कि हमने डाउनलोड करनी है बिल्कुल फ्री में, और उसे हम अपने किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जो है इस तरह का लुक दे सकते हैं। ठीक है, लिंक आपके पास डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उस लिंक पर जाएं और ब्लेंड फाइल को डाउनलोड कर लें। ओके, तो गाइस डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक करें, यहाँ पर आ जाएंगे। तो इसके ऊपर आने के बाद वो एड ऑन को किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर जो ज़ीरो पर जो है अपना आप ज़ीरो प्रेस करें और यहाँ पर क्लिक करें I want this. यहाँ पर एक ईमेल एड्रेस दे दें आप अपना। या ईमेल एड्रेस देने के बाद आप जो है इसे गेट कर दें। ठीक है, गेट पर क्लिक करेंगे तो ये कुछ जो है बताएगा आपको your purchase has been successfully. तो अब जो है व्यू कंटेंट करते हैं हम। ठीक है, तो ये हमारे पास कुछ ये जो हैं इसके दो वर्जन जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। आप इसे काम करें कि डाउनलोड कर लें दोनों। ओके, तो अब जो है ये जो है दो ब्लेंड फाइल की तो जो है सूरत में हमारे पास आ गई हैं। इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं चलिए वो देख लेते हैं। बाद आप blender ओपन कर लें। Blender ओपन करने के बाद हम जो है यहाँ से फाइल में जाते हैं और अपेंड करते हैं। अपेंड करने के बाद जो है अपनी लोकेशन पर जाएं जहाँ पर आपने ये ब्लेंड फाइल्स को डाउनलोड किया है। उसके बाद आप जो है सिंपली क्लिक करें उसके ऊपर। डबल क्लिक करने के बाद हम जाएंगे नोड ट्री में। नोड ट्री में जाने के बाद यहाँ पर ये देखें आपको नज़र आता है Ivy Generator, तो इस पर डबल क्लिक करें। तो यहाँ पर कुछ दिख नहीं रहा, उसकी वजह यह है कि हमने अभी तक इसको एक्टिव नहीं किया। अब इसको एक्टिव करने के लिए हम अपना क्यूब सेलेक्ट करेंगे। क्यूब के ऊपर हम जो है मॉडिफायर लगाएंगे, मॉडिफायर जियो नोड्स। तो जियोमेट्री नोड आपने लगा दी, उसके बाद यहाँ से क्लिक कर दें आईवीज़ पर। ठीक है, तो ये हमारी जो आईवीज़ हैं वो आ चुकी हैं इसमें। ठीक है, अब इसको जो है हम सिंपली सिर्फ जी दबा के इसको माउस अपना जो है जिस तरफ करते हैं ये उसी तरफ जो है मूव हो जाती है। ठीक है, तो ये तरीका है इसका, इसको जो है यूज़ करने का। तो let's say कि ये तो ब्लेंड फाइल के अंदर थी और ये ऑलरेडी जो है लगी हुई हैं। तो अगर मुझे ये अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर लगाना है तो लेट्स के हम अपना ऑब्जेक्ट ले आते हैं। यहाँ पर मैं अपने एसेट ब्राउज़र में जाता हूँ एसेट ब्राउज़र बहुत अच्छी चीज़ है, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे लिए जो है, हमारे किसी भी सीन में जो है हम एक दो क्लिक के साथ हम जो है इसको ले आते हैं अपनी कोई भी मॉडल को। ओके तो ये मेरा मॉडल आ चुका है यहाँ पर। अब मैं इसको जो है अगर टैब दबाता हूँ और इसको थोड़ा सा आ, मैं चाहता हूँ कि ये दो एटलीस्ट दो पार्ट्स में हो, ठीक है। तो जैसे कि ये देखें, एक मेरे पास ये कुछ ये जो वायर्स नज़र आ रही हैं, वायर्स टाइप की चीज़ वो है, और एक ये जो ऊपर ये दोनों अलग अलग जो है मैंने कर दिए हैं, ठीक है। तो अब ये जितने ज़्यादा हों उतनी कोई इशू नहीं है, जिस तरह आपने यहाँ पर देखा है, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट है, दो तीन चार पाँच छः, जितने भी ऑब्जेक्ट हों, मगर मैं आपको सिर्फ यहाँ पर जो है एग्जांपल के लिए सिर्फ दो ऑब्जेक्ट पर ये करके दिखाता हूँ ये किस तरह हम काम कर सकते हैं। तो ये इसको जो है अपने ये जो दो ऑब्जेक्ट हमने जो है अलग अलग कर दिए हैं। अब इसको जो है मैं दोनों को सिलेक्ट करके एम दबा के इनको मैं एक न्यू कलेक्शन में जो है डाल दूंगा। कलेक्शन टू इसका नाम है, ठीक है। आप कोई भी नाम इसमें यहाँ पर दे सकते हैं। तो ओके कर दें, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारी जो ये टारगेट ये है वो असल में जो हमारी ये कलेक्शन है जिसके ऊपर ऑलरेडी लगा हुआ है वो टारगेट के नाम से है, ठीक है। इसको मैं कर दूंगा बंद। तो ये देखिए मेरी सारी ब्लेंड्स जो पहले वाली थी वो चली गई हैं यहाँ से। अब अगर मैं अपनी ये बेल्स को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं देखता हूँ कि ये इसके ऊपर देखें ये मॉडिफायर्स लगे हुए हैं, आई मीन मॉडिफायर लगा हुआ है इसके जो है यहाँ पर टारगेट जो है वो मैं अगर ख़त्म करता हूँ तो ये गायब हो जाती है। अब इसको मैं जो है टारगेट दूंगा अपनी न्यू कलेक्शन टू। तो जैसे ही मैं ये जो है कलेक्शन टू पर जो है इसको कन्वर्ट करूँगा तो ये देखें ये कुछ हमें इस तरह से दिखती है, ठीक है। तो अब अगर मुझे जो है इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है तो ये नीचे देखें आपको ये क्यूब नज़र आ रहा होगा। तो क्यूब को जो है हम कर लेते हैं एक साइड पर, जी दबाते हैं। तो ये देखें जी दबाने से हमारा एक्चुअली जो भी हम ये काम कर रहे हैं वो हम अपने ये जो क्यूब के ऊपर लगाई हुई है ये क्यूब को एडजस्ट करते हैं। मतलब क्यूब को हम जहाँ पर करते हैं, अगर मैं ये देखें लेट से कि अगर मुझे ये वाली इसकी जो वर्टेक्स है उसे मैं अगर जी दबा के मूव करता हूँ तो ये देखें, ठीक है। और अगर मैं ये वाली वर्टेक्स को सिलेक्ट करता हूँ और इसको मैं यहाँ से जी दबा के ज़रा माउस को अपना नीचे की तरफ जो है इसको करता हूँ तो ये आपने जो है देख लिया है कि ये किस तरह से काम कर रहा है, ठीक है। तो ये देखिए हमारी जो है बेल है वो हमारे जो ब्रिज के ऊपर है वो आ चुकी हुई है। अब अगर मुझे जो है इसको लेट्स से कि मुझे इसको जो है यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ाना है तो मैं इसको जो है ई दबा के एक्सट्रूड कर सकता हूँ, ठीक है। और इसी तरह अगर मैं ई दबा के थोड़ा नीचे करूँ वर्टेक्स को अपनी। तो ये देखें हमारी जो वेल है वो हमारी जो तारे हैं उनके ऊपर भी आ रही है, क्योंकि ये हमने दो ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया। जितने ऑब्जेक्ट हमारे कलेक्शन में होंगे तो ये याद रखिएगा कि सिर्फ ये उतने जी ही जो है आ, उतने ही ऑब्जेक्ट्स के ऊपर जो है ये मूव कर सकती है, ठीक है। तो अगेन इसको जो है ई दबा के आप एक्सट्रूड करके नीचे ले आएँ, या तो आप जी दबा के सिर्फ आगे को उसको कर सकते हैं। ई दबा के ज़ाहिर है वो एक्सट्रूड होके आगे जाएगी, और अगर आप सिर्फ जी दबाते हैं तो ये सिर्फ जो है हमारे पास जो सिलेक्टेड सिलेक्टेड एज है वो सिर्फ आगे बढ़ेगी। तो आपने ये देख लिया कि ये किस तरह से काम करती है। उम्मीद करता हूँ कि आप जो है इसे बहुत आ, अच्छे इफ़ेक्ट्स इससे जो है बनाएंगे आप और अपनी जो है एनिमेशंस को और ज़्यादा बेहतर कर सकेंगे। तो आज की वीडियो सिर्फ यही थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप इसी तरह के फ्री एड ऑन्स की जो है कोई भी अपडेट जो है वो मिस ना कर सकें। तो थैंक यू.